निश्चित तौर पर आप सब जो मुद्दा उठाते हो, चाहे सरकार हो या प्रशासन हो, बहुत तरीके से उस पर गौर करती है। और ये मुद्दा जो आप उठाने का काम कर रहे हो, कहीं ना कहीं एक राजनीति से बढ़ के आपका काम है और राजनीति में भी इसको एक हिस्सा माना गया है मीडिया को। देखिए तो मेरी पहली प्राथमिकता रहेगी कि मैं जिस गाँव में मेरा जन्म हुआ है बनवाड़ी में, उस गाँव को नगर पंचायत की लड़ाई लड़ूँगा। किसानों का सारा कर्ज माफ़ होगा, उनका बिजली बिल हाफ होगा और कोरोना काल का जो उसको हम साफ करेंगे।
नमस्कार, मैं वहीद अहमद और आप देख रहे हैं AIPPA. AIPPA यानी All India Progressive Politics Association, जहां हम बात करते हैं प्रगतिशील राजनीति, सोशल इशू और सोशल डेवलपमेंट की। इस समय मेरे साथ चरखारी विधानसभा सीट से कांग्रेस प्रत्याशी बनाए गए निर्दोष दीक्षित जी मौजूद हैं। उनसे जानेंगे इस क्षेत्र की क्या समस्याएं हैं और उनके निराकरण के लिए उनके पास क्या विजन है, क्या किस विजन को लेकर वो विधानसभा चुनाव में जा रहे हैं जनता के बीच में, और जनता क्यों उनको चुने और क्यों निर्दोष दीक्षित को ही महोबा की चरखारी विधानसभा सीट से लखनऊ भेजा जाए। सबसे पहले तो आपका स्वागत।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
निर्दोष जी, सबसे पहला मेरा एक सवाल है, हमारा जो संगठन है AIPPA, जो काम कर रहा है, जिस तरीके से हम लोग जन सरोकार के मुद्दे उठाते हैं, इसको आप किस नज़रिए से देखते
ये तो चूँकि मीडिया देखो लोकतंत्र में बहुत बड़ा स्तंभ है और निश्चित तौर पर आप सब जो मुद्दा उठाते हो, चाहे सरकार हो या प्रशासन हो, बहुत तरीके से उस पर गौर करती है। और ये मुद्दा जो आप उठाने का काम कर रहे हो, कहीं ना कहीं एक राजनीति से बढ़ के आपका काम है और राजनीति में भी इसको एक हिस्सा माना गया है मीडिया को।
हैं? निर्दोष जी, सबसे पहला सवाल है, क्या यहाँ की समस्याएं हैं? आपका क्षेत्र चरखारी विधानसभा क्षेत्र है, काफ़ी बड़ा क्षेत्र है, ज़्यादातर ग्रामीण क्षेत्र में आता है। यहाँ क्या समस्याएं हैं, उनका निराकरण आपके द्वारा किस तरीके से आपने रोड मैप बनाया है उसको ख़त्म करने?
पहले तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि मैं इस विधानसभा का बेटा हूँ, सबका भाई हूँ, सबका भतीजा हूँ। दूसरी बात रही बात मुद्दे की, तो मेरी पहली प्राथमिकता रहेगी कि मैं जिस गांव में मेरा जन्म हुआ है बनवाड़ी में, उस गांव को नगर पंचायत की लड़ाई लड़ूंगा। जैतपुर ये मेरा गांव है, जैतपुर मेरा आंगन है, कुलपहाड़ी मेरा आंगन है, चरखारी मेरा आंगन है। ये मानिए आप, मेरे लिए पनवाड़ी घर हो गया, वो सब आंगन हो गए हैं। तो मेरा पहला मुद्दा यही रहेगा कि जैतपुर और पनवाड़ी इनको नगर पंचायत के लिए अपनी उठाएंगे आवाज़ और पूरा प्रयास रहेगा कि इन दोनों ग्राम पंचायतों को नगर पंचायत कराने का हम प्रयास करेंगे। दूसरी बात आपने जो कही है, चूँकि पिछला इलाका है और हम सत्ता से लगातार तीस साल बाहर रहे हैं, बहुत सारे लोग आए हैं, अन्य दल के विधायक बने हैं, आयात लोग आए हैं, बाहर से लोग आए हैं, उनका केवल काम रहा है विधायक और नेता बनना। क्योंकि मैं इस गांव का बेटा हूँ, इस क्षेत्र का बेटा हूँ, मेरा पूरा प्रयास रहेगा कि जो तीस वर्ष में नहीं हो पाया है, चाहे स्वास्थ्य की बात करें, शिक्षा की बात करें, या किसानों के लिए नहरों की बात करें, बांधों की बात करें, या किसानों की समस्याओं की बात करें, उनके लिए मैं, या रोजगार युवाओं के लिए बात करें, युवाओं को खेल मैदान की बात करें, स्टेडियम की बात करें, तो मेरा पूरा उद्देश्य ये रहेगा कि अगर मुझे जनता चुनती है तो मेरा पूरा प्रयास रहेगा कि मैं लगातार पाँच साल तक केवल और केवल क्षेत्र के लिए लड़ूं।
अन्ना पशु यहाँ सबसे बड़ी समस्या है। बुंदेलखंड पैकेज के तौर पर आपकी सरकार थी केंद्र में, काफ़ी बड़ा पैकेज दिया, महोबा में मंडी बनाई गई, बुंदेलखंड को अलग से काम के लिए यहाँ दिया गया, किसानों के भले के लिए काम किए गए। लेकिन मौजूदा सरकार जो है वो कहते कि हमने विकास बहुत किए हैं, कांग्रेस का बत्तीस बत्तीस साल का सूखा है uttar pradesh में। किस तरीके से क्या लग रहा है, कांग्रेस पार्टी कुछ कर पा रही है या आप जिस तरीके से ये सीट जो कहलाती है लोधी बाहुल सीट कहलाती है, लेकिन आप ब्राह्मण चेहरा हैं, क्षेत्रीय चेहरा हैं, जिसकी लगातार मांग होती रही है, क्या लग रहा है इस बार क्या होने की उम्मीद?
पार्टी ने जो विश्वास जताया, मैं तो चूँकि हमारी पार्टी लोधी और ब्राह्मण या मुस्लिम की राजनीति करती है, आपको पता होगा कांग्रेस पार्टी सर्वधर्म और सर्वजातीय पार्टी है। और चूँकि जब सर्वधर्म और सर्वजातीय पार्टी है तो यहाँ भेदभाव की कोई बात होती नहीं है। दूसरी बात आपने जो कही है, सत्तर सालों में जो हमने किया है, आप देख सकते हो कि अभी आप कह रहे हैं ना कि बुंदेलखंड की समस्या है, चरखारी विधानसभा में कोई डेवलपमेंट नहीं हुआ है, तो आप खुद कह रहे हो जो डेवलपमेंट हमने तीस साल पहले किया था यहाँ पर, वही इमारतें सरकारी खड़ी हुई हैं, वही नहरें, वही बांध बांध जो बनाए गए थे वही खड़े हुए हैं। एक नया बांध का उद्घाटन आदरणीय प्रधानमंत्री जी आए थे मोदी जी करने के लिए, वो भी मनमोहन सरकार हम लोगों का प्रोजेक्ट था कि उन्होंने फीता काटने का काम किया है। दूसरी बात, मोदी की सरकार हो या योगी की सरकार हो, एक ही चीज़ है, ये चूँकि उद्योगपतियों की सरकार है, कुछ लोगों की सरकार है, इनका तो चूँकि अपना खुद का एजेंडा है, उनका अपना खुद का विकास है, उन्हें जनता से मतलब नहीं है, लोगों से मतलब नहीं है। जनता इस चीज़ को भली भांति समझ चुकी है कि ये एक पार्टी ना होके कुछ लोगों की, महत्वपूर्ण लोगों की पार्टी है।
जिस तरीके से आपके क्षेत्र में गौरहारी खदान है, गौरा पत्थर की बड़ी खदान है, बड़ा काम होता था यहाँ पर, कुछ हालात ऐसे हैं कि बंदी की कगार पे वो भी पहुँच गई है। रोजगार के पर्याप्त साधन आपके क्षेत्र में नहीं है, सिंचाई के पर्याप्त साधन आपके क्षेत्र में नहीं है, क्या रोड मैप है आप?
मेरा यही कहने का तात्पर्य है कि अभी तक जो विधायक बनते आए हैं वो केवल यहाँ नेता बने आके, दादा बने आके, साहब बने यहाँ आके। मैं चूँकि बताया आपको कि मैं यहाँ का बेटा हूँ, मेरी कोशिश यही रहेगी कि जो भी समस्याएं होंगी उन समस्याओं को मैं सड़क से लेकर सदन तक पहुँचाने का काम करूँगा, अगर मुझे पूर्ण आशीर्वाद मिलता है तो।
क्या संदेश है क्षेत्र की जनता की?
संदेश तो चूँकि जब इस घर का, गांव का बेटा हूँ, मैंने आपको पहले ही कहा है कि पनवाड़ी मेरा घर है, बेलाताल गुलपहाड़ जैतपुर मेरा आंगन है। चूँकि नेचुरल बात है कि जब बेटा घर का होता है तो आशीर्वाद और प्यार में कोई कमी नहीं रहेगी। तो चुनाव मैं नहीं लड़ रहा हूँ, इस विधानसभा की लोग लड़ रहे हैं, हर घर का नौजवान साथी लड़ रहा है, माताएं बहनें लड़ रही हैं। क्योंकि हमारा एजेंडा आपको पता ही होगा प्रियंका जी का कि पहला प्रतीक हमारा है महिलाओं के सम्मान और सुरक्षा का। उनका नारा भी है हमारा कि लड़की हूँ लड़ सकती हूँ। तो कांग्रेस पार्टी भले ही एग्जिट पोल कुछ भी हो, मेरे ख्याल से हिंदुस्तान का विकल्प है।
और हिंदुस्तान का विकल्प है तो uttar pradesh का ही विकल्प है। बाकी सबने सब देख लिया है। कांग्रेस पार्टी हम लोग बहुत मजबूती से चुनाव लड़ेंगे, क्योंकि जो आपने देखा होगा महोबा सीट का भी देखा होगा कि केवल लड़ाई यहाँ दो दलों में दिखाई दे रही है साफ साफ, बीजेपी और कांग्रेस में, अन्य दल दिखाई नहीं दे रहे हैं।
इस तरीके इस तरीके से लगातार विपक्षी नेता आरोप लगा रहे हैं कि सरकारी मशीनरी का दुरुपयोग भी हो रहा है। अभी पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने परसों ही ट्वीट किया था कि उनके हेलीकॉप्टर को दिल्ली में रोका गया क्योंकि उन्हें मुजफ्फरनगर प्रेस वार्ता करने जाना था। एक घंटा उनको रोका रोके रखा गया। उसके बाद वो प्रतिज्ञा ले रहे हैं किसानों को एमएसपी के एमएसपी बनाने की प्रतिज्ञा ले रहे हैं, किसानों को गन्ना मूल्य भुगतान चौदह दिन में करने की प्रतिज्ञा ले रहे हैं। किस नजरिए से देखें?
ये सारी प्रतिज्ञाएँ हम लोग बताया आपकी पार्टी जी किसानों की पार्टी है कांग्रेस पार्टी। आपने अगर देखा होगा कि आदरणीय प्रियंका गांधी जी विगत दो तीन साल से यहाँ विपक्ष के रूप में हर मुद्दे पे खड़ी दिखाई दी हैं, चाहे वो हाथरस की बात हो, उन्नाव की बात हो या लखीमपुर खीरी की बात हो। अन्य दल चूंकि आपको कहीं दूर दूर दिखाई नहीं दिया है, अगर दिखाई भी दिया है बाद में तो केवल राजनीति की बात ही हुई है और कुछ नहीं हुआ है। तो मैं तो चूंकि अपनी पार्टी की बात करूंगा कि हम लोग यहाँ लगातार दो या तीन साल से आदरणीय प्रियंका गांधी के नेतृत्व में लगातार विपक्ष के रूप में काम कर रहे हैं। जनता देख रही है, लोग देख रहे हैं।
क्योंकि आप कांग्रेस पार्टी के प्रदेश सचिव हैं, वर्तमान में हैं और प्रत्याशी जी, आप पूर्व में रह चुके हैं, वर्तमान में प्रत्याशी हैं। लड़की हूँ लड़ सकती हूँ कि पोस्टर गर्ल, उनको टिकट नहीं मिला, उन्होंने पार्टी छोड़ दी, बीजेपी ज्वाइन की, वहां से चुनाव लड़ ली।
नहीं तो उन्हें कोई गवर्नमेंट थोड़ा किया गया था टिकट का। पोस्टर गर्ल का मतलब ही थोड़ी है। हमने जो वादा किया है कि हम चालीस परसेंट लड़कियों को, महिलाओं को टिकट में भागीदारी करेंगे, तो वो अपना पूरा काम कर रहे हैं। आज मान लीजिए पंद्रह से बीस प्रत्याशी यहाँ आवेदन किए हुए थे सरकारी से, लेकिन पार्टी ने विश्वास जताया मेरे ऊपर कि वर्कर है, कार्यकर्ता है पुराना।
चूंकि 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 आप क्षेत्रीय हैं, पुराने कार्यकर्ता हैं, लगातार कांग्रेस का झंडा बुलंद किए हैं, जाहिर सी बात है मजबूत कैंडिडेट हैं, यहाँ सशक्त कैंडिडेट हैं, त्रिकोणीय मुकाबला आपके आने से हो गया है, ये सभी जानते हैं कि आपके आने से यहाँ त्रिकोणीय मुकाबला हो गया है। मैं मेरा सवाल ये था कि आखिर क्यों लोग कांग्रेस छोड़ के जा रहे हैं?
देखिए, ये तो आपका क्वेश्चन कांग्रेस छोड़ के लोग नहीं आ रहे हैं। आपने भी देखा होगा कुछ समय पहले ही, इस महीने की बात है कि भारतीय जनता पार्टी में जाने का सिलसिला ऐसा जारी हुआ था कि विधायक से लेके उनके कैबिनेट मंत्री लाइन लग गई हुई थी। तो ये चूंकि परंपरागत रहता है, हर पार्टियों में आना जाना लगा रहता है, ना कि कांग्रेस में। आपने देखा चाहे समाजवादी पार्टी हो, चाहे बीजेपी हो, तो आना जाना तो एक स्वाभाविक प्रक्रिया है। आपने कांग्रेस की बात क्यों कही? पूरा देश देख रहा था कि लंबी लाइन लगी हुई थी यहाँ पे इस समय। स्वामी प्रसाद मौर्य के साथ कितने लोग गए हैं, तो आप वहाँ गौर कीजिए ना। हम तो ऐसा है चूंकि हमारे साथ तो कार्यकर्ता खड़ा हुआ है, uttar pradesh की जनता खड़ी हुई है। महिलाओं का नारा आदरणीय दीदी का था कि लड़की हूँ लड़ सकती हूँ, उनके स्वाभिमान उनके सम्मान के लिए हम लोग सदैव खड़े रहे हैं, दीदी खड़ी हैं। तो ये कोई बड़ा मुद्दा नहीं आने जाने का, ये स्वाभाविक प्रक्रिया है, लोग आते रहते हैं, चले जाते हैं। कोई
अगर कांग्रेस पार्टी सरकार बना पाती है, क्या प्रतिज्ञाएं थी, उनको किस तरीके से लागू किया जाए?
देखिए, किसानों के लिए हमने स्पष्ट कहा है किसानों का सारा कर्ज माफ़ होगा, उनका बिजली बिल हाफ़ होगा और कोरोना काल का जो उसको हम साफ़ करेंगे। दूसरा बात कि हम लोग जो बेरोजगारी में यहाँ वैकेंसियाँ नहीं निकल रही हैं रोज़गार के लिए, वो बीस लाख का फिक्स किया हमने एनुअल। चिकित्सा के लिए दस लाख तक की आपको जानकारी होगी, स्वास्थ्य के लिए कहा गया। सारी प्रतिज्ञाओं को हम लोग फॉलो करेंगे, सत्ता में आते हो हमें जा, ये जानते हैं कि सरकार हमारे बिना यहाँ नहीं बनेगी। जनता भी जानती है, मीडिया भी जान रही है, अन्य दल भी जान रहे हैं। सरकार में सहभागिता हमारी रहेगी, इस चीज़ का हम लोगों को विश्वास है।
आपके राष्ट्रीय नेता राहुल गांधी जी आपके क्षेत्र में कई बार आ चुके हैं, क्या लग रहा है इस बार कुछ बदलाव की उम्मीद है? जिस तरीके से आप आए हैं, कैंडिडेट बने हैं, यहाँ पर त्रिकोणीय मुकाबले के आसार बन रहे हैं, क्या लग रहा है इस बार बदलाव होगा?
मुझे तो ये लग रहा है कि त्रिकोणीय मुकाबला है यहाँ पे। यहाँ मुकाबला क्या मुकाबला हो ही चुका है मानिए। मैंने आपसे पहले ही कहा था पहली ही लाइन में कि चूँकि मैं इस गांव का बेटा हूँ और बेटे को आशीर्वाद देने में यहाँ के लोग कोई कमी नहीं छोड़ेंगे, ये मेरा विश्वास है, खुद का विश्वास है और आपको दिखाई भी दे रहा है आपको बता।
ये थे कांग्रेस पार्टी से चरखारी विधानसभा से प्रत्याशी बनाए गए निर्दोष दीक्षित जी, जिन्होंने मेरे साथ मेरे हर सवाल का बेबाकी से जवाब दिया और आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर क्या रोड मैप है उसके बारे में भी विस्तार से चर्चा की। अगर आपको हमारा चैनल पसंद आ रहा हो तो कृपया लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना ना भूलें। वहीद अहमद, AIPPA news, महोबा।